Hello friends, welcome to gs analysis centre. तो आज है 23 नवंबर और आज का most important current affair discuss करेंगे। इसका PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले क्लास का क्विक रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो प्रश्न पूछूंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, 20 नवंबर 2021 को बेंगलुरु में किसने Indian national basketball league launch किया? कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने। किस राज्य की सरकार ने बच्चों के लिए राज्य बाल नीति 2021 लॉन्च किया है? तमिलनाडु ने। किस केंद्रीय मंत्री ने गुवाहाटी में सेवा क्षेत्र के लिए विशेष क्रेडिट लिंक्ड कैपिटल सब्सिडी योजना लॉन्च किया? नारायण राणे ने। यह केंद्रीय एमएसएमई मंत्री हैं। 20 से 21 नवंबर को पुलिस महानिदेशक और पुलिस महानिरीक्षक के छप्पनवें सम्मेलन का आयोजन कहां पर किया गया? लखनऊ में। और इस सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने। केंद्र सरकार ने हाल ही में प्रवर्तन निदेशालय के निदेशक संजय कुमार मिश्रा का कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ा दिया है? एक साल के लिए। हाल ही में केंद्र ने केंद्र सरकार ने पांच राज्यों के सर्वाधिक पिछड़े चौवालीस जिलों में ई गवर्नेंस का लाभ देने के लिए कितने करोड़ रुपए की योजना को मंजूरी दी है? छः हज़ार चार सौ छियासठ करोड़ रुपए। हाल ही में यूनाइटेड अरब अमीरात के रास अल में आयोजित Mrs India world wide queen 2021 का खिताब किसने जीता? गुजरात की पूजा बदलानी ने। खनन के क्षेत्र में परामर्श और सलाह के लिए किसने सतत विकास प्रकोष्ठ यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट सेल का गठन किया है? कोयला मंत्रालय ने। वर्तमान समय में कोयला मंत्री कौन है? प्रहलाद जोशी हैं। किसने कक्षा तीन से बारह के छात्रों के लिए सशस्त्र बल के कर्मियों के योगदान को याद करने के लिए वीर गाथा परियोजना शुरू की है? सीबीएसई ने। विश्व पर्यटन संगठन ने भारत के किस गांव को दुनिया के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांवों में से एक घोषित किया है? इस गांव का नाम है पोचमपल्ली, जो कि तेलंगाना में है। आगामी किसी भी परीक्षा के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनेगा, इसे ध्यान में रखिएगा। भारतीय स्टेट बैंक ने भारत में फुटबॉल को बढ़ावा देने के लिए किस फुटबॉल क्लब के साथ समझौता किया है? जमशेदपुर फुटबॉल क्लब के साथ। International commission to reignite the fight against smoking की एक रिपोर्ट के अनुसार 16 से चौंसठ वर्ष की आयु वर्ग के धूम्रपान करने वालों की सूची में भारत किस स्थान पर है? इसमें भारत दूसरे स्थान पर है और चीन पहले स्थान पर है। तो अब चलिए आज 23 नवंबर का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में किस संस्थान को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया?
तो ये पुरस्कार दिया गया है मानव रचना शैक्षणिक संस्थान जो कि हरियाणा के फरीदाबाद में है। इस संस्थान ने यह पुरस्कार जीता है। और ध्यान रखिए, पहली बार किसी यूनिवर्सिटी को राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया गया है। इसी संस्थान में इसी साल अगस्त 2021 में केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं स्मृति ईरानी, उन्होंने तितली उद्यान का उद्घाटन किया था, इसे भी याद रखिएगा। और ये जो संस्थान है इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ संतानवे में। चलिए अगला क्वेश्चन। हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कैप्टन अभिनंदन वर्तमान को निम्न में से किस पुरस्कार से सम्मानित किया है? अभिनंदन वर्तमान जो कि भारतीय वायुसेना में ग्रुप कैप्टन हैं, इनके बारे में आप सभी लोग जानते होंगे। इन्हें हाल ही में राष्ट्रपति ने वीर चक्र पुरस्कार से सम्मानित किया है। Option A right answer. 2019 में भारत ने पाकिस्तानी क्षेत्र में एयर स्ट्राइक किया था, बालाकोट एयर स्ट्राइक जिसे कहा जाता है। तो अभिनंदन वर्तमान का प्लेन क्रैश कर गया था और ये पाकिस्तानी क्षेत्र में गिर गए थे। दो से तीन दिन बाद पाकिस्तानी सेना ने इन्हें भारत को लौटा दिया था। इनके बहादुरी के लिए भारत सरकार ने इन्हें वीर चक्र पुरस्कार से सम्मानित किया है। ठीक है, वीर चक्र की बात करें तो युद्ध काल में सेनाओं को दिया जाने वाला ये तीसरा सबसे बड़ा पुरस्कार है। वैसे युद्ध काल में सेनाओं को दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार परमवीर चक्र है, दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार महावीर चक्र और तीसरा सबसे बड़ा पुरस्कार वीर चक्र है। तीनों पुरस्कार की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में। अब क्वेश्चन यहाँ पे एक और बनेगा कि शांति काल में दिया जाने वाला सबसे बड़ा, सेनाओं को दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? तो वो है अशोक चक्र। और शांति काल में सेनाओं को दिया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा पुरस्कार कीर्ति चक्र और तीसरा सबसे बड़ा पुरस्कार शौर्य चक्र है। और अशोक चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, इन तीनों पुरस्कार की शुरुआत की गई थी उन्नीस सौ बावन में। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस बॉलीवुड अभिनेता को महाराष्ट्र का कोविड वैक्सीन एम्बेसडर बनाया गया है? सलमान खान। सलमान खान महाराष्ट्र के कोविड टीके के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं। तो ऑप्शन बी राइट आंसर है। ठीक है, लोगों के बीच कोविड वैक्सीन के प्रति जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से इन्हें महाराष्ट्र कोविड वैक्सीन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अब जानिए महाराष्ट्र के बारे में। महाराष्ट्र अपनी सीमा भारत के छह राज्यों से शेयर करता है। ये राज्य हैं गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और गुजरात। महाराष्ट्र का गठन हुआ था एक मई 1960 को। ध्यान रखिए, महाराष्ट्र और गुजरात इन दोनों का गठन एक ही समय में हुआ था, एक मई 1960 को। महाराष्ट्र में जिलों की संख्या 36 है। दो कैपिटल है इसकी, समर कैपिटल मुंबई है, विंटर कैपिटल है नागपुर। उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री हैं, उप मुख्यमंत्री हैं अजीत पवार, राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। दीपंकर दत्त बॉम्बे हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। महाराष्ट्र में लोकसभा सीट की संख्या 48, राज्यसभा सीट 19, विधानसभा सीट दो विधान परिषद भी है, इसके सीट की संख्या अठहत्तर है। वर्तमान में छह राज्यों में विधान परिषद है, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना। महाराष्ट्र का स्टेट एनिमल है विशाल गिलहरी, स्टेट बर्ड है पीले पैरों वाला हरा कबूतर, स्टेट ट्री आम, स्टेट फ्लावर जरूल और स्टेट गेम है कबड्डी। लावनी, नक्टा, तमाशा, मौनी, गफा, बोहदा, लेजम, गौरीचा, ललिता, लेझिम तथा पुआड़ा यहाँ के प्रमुख डांस हैं। Chandoli national park, Navegaon national park, Sanjay Gandhi national park तथा तंसा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सारे महाराष्ट्र में हैं। पेंटाकली डैम पेंगंगा नदी, वर्धा डैम वर्धा नदी, कोयना डैम कोयना नदी, जायकावाड़ी डैम गोदावरी नदी, गिरना डैम गिरना नदी और उज्जैनी डैम भीम नदी पर हैं। बारली, कोली, चितपावन तथा अबुम्फा मड़िया महाराष्ट्र की ये प्रमुख जनजातियां हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, 22 नवंबर 2021 को किस केंद्रीय मंत्री ने घरेलू कामगारों पर भारत के पहले अखिल भारतीय सर्वेक्षण का शुभारंभ किया? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। भूपेंद्र यादव ने घरेलू कामगारों पर भारत के पहले अखिल भारतीय सर्वेक्षण का शुभारंभ किया, क्योंकि घरेलू कामगारों पर पहली बार भारत में सर्वेक्षण किया जा रहा है। और ये सर्वेक्षण कौन करेगा? चंडीगढ़ स्थित लेबर ब्यूरो, इसे भी नोट करिए, ठीक है। तो भारत के सभी राज्यों के सभी 742 जिलों में यह सर्वेक्षण आयोजित किया जाएगा। इस तरह से जो भी घरेलू कामगार हैं, जो भी श्रमिक हैं, उनका डेटा एकत्रित किया जाएगा। कितने श्रमिक हैं, कितने के पास रोजगार है या नहीं है, इस तरह से डेटा एकत्रित किया जाएगा। भूपेंद्र यादव जो हैं ये केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री हैं। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने हाल ही में किस जिला को सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला के पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो 2021 के लिए सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला का पुरस्कार दिया गया है बालासोर जिला को, जो कि ओडिशा में स्थित है। और इस तरह से पहली बार ओडिशा के किसी जिले को सर्वश्रेष्ठ समुद्री जिला का पुरस्कार दिया गया है। तो केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने इस तरह से और भी पुरस्कार वितरित किए हैं 2021 के लिए, इन्हें भी याद रखिए। सर्वश्रेष्ठ समुद्री राज्य 2021 का पुरस्कार दिया गया है आंध्र प्रदेश को। वहीं सर्वश्रेष्ठ अंतर्देशीय राज्य 2021 का पुरस्कार दिया गया है तेलंगाना को। सर्वश्रेष्ठ अंतर्देशीय जिला 2021 का पुरस्कार दिया गया है मध्य प्रदेश के बालाघाट जिला को। नेक्स्ट, राष्ट्रीय देवी अहिल्या पुरस्कार से सम्मानित किस पंजाबी लोक गायिका का हाल ही में 77 साल की उम्र में निधन हो गया? तो इनका नाम है गुरमीत बावा। बहुत ही प्रसिद्ध पंजाबी लोक गायिका थी, हाल ही में इनका निधन हो गया है। मध्य प्रदेश की सरकार ने इन्हें राष्ट्रीय देवी अहिल्या पुरस्कार से सम्मानित किया था। ये पंजाब की थी और पंजाब की सरकार ने इन्हें पंजाब राज्य पुरस्कार और पंजाब नाटक अकादमी ने इन्हें संगीत पुरस्कार से भी सम्मानित किया था।
नेक्स्ट, केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने हाल ही में कहां पर रानी गैदिनलिउ आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी म्यूजियम का शिलान्यास किया? तो हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने तामेंगलोंग जिले में रानी गैदिनलिउ आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी म्यूजियम का शिलान्यास किया। Option B right answer. तो रानी गैदिनलिउ ये मशहूर आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी थी, इन्हीं के नाम पर इस म्यूजियम की स्थापना की जा रही है। कहाँ पर? तामेंगलोंग में। और तामेंगलोंग कहाँ पर है? ये मणिपुर में है। तो ये म्यूजियम मणिपुर के तामेंगलोंग जिले के लुआंग काओ गांव में स्थापित किया जा रहा है। और इस म्यूजियम को कौन स्थापित कर रहा है? केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्रालय। 15 करोड़ रुपए की लागत से इस म्यूजियम को स्थापित किया जा रहा है। केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा। नेक्स्ट, अफ्रीकी देश युगांडा में आयोजित पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल टूर्नामेंट 2021 में भारत ने कुल कितने पदक जीते? तो हाल ही में 15 से 21 नवंबर के बीच में अफ्रीकी देश युगांडा में पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल टूर्नामेंट 2021 का आयोजन किया गया था। इसमें भारत ने कुल 47 पदक जीते। Option D right answer. 47 पदकों में भारत ने 16 गोल्ड मेडल, 14 सिल्वर मेडल और 17 ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किए। युगांडा की बात करें तो युगांडा की राजधानी है कंपाला। यहाँ के राष्ट्रपति हैं योवेरी मुसेवेनी, प्रधानमंत्री हैं रोबिना नाबंजा। यहाँ की करेंसी है युगांडन शिलिंग। नेक्स्ट, 22 नवंबर से दो दिवसीय बूंदी उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? बूंदी उत्सव जो है यह राजस्थान का बहुत ही मशहूर उत्सव है जिसका आयोजन बूंदी जिला में किया जाता है। तो ये एक प्रमुख सांस्कृतिक और पर्यटन महोत्सव है जिसका आयोजन बूंदी जिला के हाड़ौती में किया जाता है। ध्यान रखिएगा, बूंदी जिला को छोटी काशी और सिटी ऑफ स्टेप कहा जाता है। इस उत्सव के दौरान बहुत सारे खेल आयोजित किए जाते हैं, साथ-साथ में जो स्थानीय लोक कलाकार हैं वो अपना प्रस्तुतियां देते हैं। तो बूंदी उत्सव ये राजस्थान का उत्सव है जिसका आयोजन बूंदी जिला में किया जाता है। अब जानिए राजस्थान के बारे में। राजस्थान क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। पांच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। कौन-कौन से राज्य? गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब। राजस्थान का गठन हुआ था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। जिलों की संख्या 33 है। राजधानी जयपुर, जयपुर को ही पिंक सिटी कहा जाता है। मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। यहाँ के राज्यपाल हैं कलराज मिश्रा। मुख्य न्यायाधीश हैं अकील अहमद कुरैशी।
राजस्थान का हाई कोर्ट जोधपुर में है। यहाँ पर लोकसभा सीट की संख्या 25, राज्यसभा सीट 10, विधानसभा सीट 200 है। स्टेट एनिमल है ऊँट, state bird godown, state tree Khejdi, state flower Rohida, state game है यहाँ का बास्केटबॉल। झूमर, घपाल, पनिहारी, जिंदाद, नेजा, कलबेलिया तथा गणगौर यहाँ के प्रमुख डांस हैं। Ranthambore national park, Sariska national park, Keoladeo national park, desert national park, Mukundra hills national park. Ghana पक्षी विहार, कुंभलगढ़ वन्यजीव अभयारण्य सारे राजस्थान में हैं। मीणा, सहरिया, सांसी, भील, बंजारा, कोली तथा गरासिया यहाँ के प्रमुख जनजातियाँ हैं। राणा प्रताप सागर डैम चंबल नदी पर है, जवाहर सागर डैम भी चंबल नदी पर है। अगला question, Formula One Qatar Grand Prix 2021 का खिताब किसने जीता है? तो कतर ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब जीत लिए हैं ब्रिटेन के racer Lewis Hamilton. Option C right answer है। लुइस हैमिल्टन के इस सीजन का ये सातवां और कैरियर का एक सौ दौवां खिताब है। ध्यान रखिएगा, 100 से अधिक बार फार्मूला वन रेस जीतने वाले ये विश्व के पहले रेसर हैं। अब 2021 में जितने भी फार्मूला वन रेस का आयोजन किया गया है, कौन-कौन इसका विजेता बना है ध्यान में रखिएगा। लुइस हैमिल्टन ने इस साल अभी तक सात खिताब जीत लिए हैं, जैसे Brazilian GP, Russian GP, GP मतलब grand prix, British GP, Spanish GP, Portuguese GP और बहरीन जीपी। मैक्स वेस्टापन जो कि नीदरलैंड के हैं, इन्होंने भी इस साल बहुत सारे ग्रैंड प्रिक्स जीते हैं। Emilia Romagna GP, Monaco GP, French GP, Steiermark GP, Austrian GP, Belgian GP और डच जीपी। बाकी और भी चार रेसर हैं जिन्होंने एक एक खिताब जीते हैं। ऑस्ट्रेलिया के डेनियल रिचार्डो ने इटालियन जीपी जीता, मेक्सिको के सर्जियो पेरेज ने अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स जीता, फिनलैंड के वाल्टेरी बोटास ने 2021 में तुर्किश ग्रैंड प्रिक्स जीता है, फ्रांस के एस्टेबन ओकोन ने हंगरियन ग्रैंड प्रिक्स अपने नाम किया है। चलिए अगला question, Indonesia Masters badminton tournament 2021 में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? तो इंडोनेशिया मास्टर्स ये एक बैडमिंटन टूर्नामेंट है। 2021 के इस टूर्नामेंट में पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीते हैं Kento Momota. Option A right answer, जो कि विश्व के नंबर वन बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। कहाँ के रहने वाले हैं? ये जापान के हैं। इन्होंने इस टूर्नामेंट के फाइनल में एंडर्स एंटोनसेन को हराया। एंडर्स एंटोनसेन जो है ये डेनमार्क के हैं। इंडोनेशिया मास्टर्स 2021 के अन्य विजेता का नाम भी याद रखिए। महिला एकल वर्ग में ये खिताब जीती अन से यंग, जो कि दक्षिण कोरिया की हैं, और इन्होंने फाइनल में अकाने यामागुची को हराया। अकाने यामागुची जापान की बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। पुरुष युगल वर्ग में इंडोनेशिया मास्टर्स 2021 का खिताब ताकुरो होकी और योगो कोबायशी की जोड़ी ने जीता। ये दोनों जापान के हैं।
महिला युगल वर्ग में भी जापान के खिलाड़ियों ने ही ये खिताब जीता, नामी मात्सुयामा और चिहारू शिदा ने। अब यहाँ पे बात चल गया है बैडमिंटन का। बैडमिंटन से रिलेटेड बहुत सारी मशहूर ट्रॉफियाँ हैं और इस तरह का प्रश्न अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाता है, याद रखिएगा। Sudirman cup, Syed Modi international, Uber cup, All England Open, German Open, Thomas cup, Swiss Open, Malaysia Open, Macau Open, ये सारे के सारे बैडमिंटन टूर्नामेंट हैं, बैडमिंटन ट्रॉफियाँ हैं। जैसे French Open, US Open, Australian Open जो है टेनिस टूर्नामेंट है, उसी तरह से Malaysia Open, Indonesia Open, Macau Open, ये सारे बैडमिंटन टूर्नामेंट हैं। नेक्स्ट, किस लेखक ने अपने उपन्यास हेल ऑफ ए बुक के लिए अमेरिकन साहित्य पुरस्कार राष्ट्रीय पुस्तक पुरस्कार 2021 जीता है? तो नेशनल बुक प्राइज जो है ये अमेरिका का साहित्य पुरस्कार है, बहुत ही मशहूर पुरस्कार है। तो हेल ऑफ ए बुक उपन्यास के लिए ये पुरस्कार जीते हैं जेसन मोट। ठीक है, फिक्शन श्रेणी में इन्होंने ये पुरस्कार जीता है। और नॉन फिक्शन श्रेणी में ये पुरस्कार किसने जीता है? नॉन फिक्शन श्रेणी में ये पुरस्कार टिया माइल्स ने जीता है। किस पुस्तक के लिए? ऑल that she carried के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस पुलिस स्टेशन को वर्ष 2021 के लिए भारत का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। तो 2021 के लिए गृह मंत्रालय ने भारत का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया है सदर बाजार पुलिस स्टेशन को, ये दिल्ली में स्थित है। Option B right answer. 2020 में किस पुलिस स्टेशन को सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया गया था उसे भी याद रखिए, तरावड़ी पुलिस स्टेशन को। तरावड़ी पुलिस स्टेशन जो है ये हरियाणा के करनाल में है। अब 2021 के जो टॉप फाइव पुलिस स्टेशन है इन्हें याद रखिएगा। वैसे गृह मंत्रालय हर साल टॉप टेन पुलिस स्टेशनों की सूची जारी करता है, इसमें से टॉप फाइव को याद रखिए। सदर बाजार पुलिस स्टेशन ये 2021 का सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन का पुरस्कार इसने जीता है। दूसरे स्थान पे है उड़ीसा का गंगापुर पुलिस स्टेशन, तीसरे स्थान पे है हरियाणा का भट्टू कलां पुलिस स्टेशन, चौथे स्थान पे है गोवा का वालपई पुलिस स्टेशन और पांचवें स्थान पे है कर्नाटक का मानवी पुलिस स्टेशन। तो फ्रेंड्स, यह था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का सही उत्तर जानिए। अक्टूबर 2021 में चौबटिया में भारत और किस देश के बीच छठा प्रशिक्षण युद्धाभ्यास अजय वॉरियर आयोजित किया गया? भारत और यूनाइटेड किंगडम के बीच में, चौबटिया उत्तराखंड में है। दूसरा क्वेश्चन था, पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के नए प्रमुख कौन बने हैं? इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी नदीम अंजुम। अब चलिए आज का पहला क्विज है, किस राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है?
दूसरा क्वेश्चन है, सूर सरोवर पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? दोनों का आंसर नीचे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।